जिस घर पर माँ लक्ष्मी के साथ ही धन देवता कुबेर देव की पूजा अर्चना की जाती है, वहाँ कभी धन से जुड़ी परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि कुबेर देव भगवान शिव के भक्त थे। शिव जी के आशीर्वाद और कृपा से ही उन्हें धनपति की पदवी प्राप्त हुई थी। यही कारण है कि उन्हें धन का राजा भी कहा जाता है। धन प्राप्ति के लिए माँ लक्ष्मी के साथ ही भगवान कुबेर देव को भी प्रसन्न करना और उनका आशीर्वाद प्राप्त करना बेहद जरूरी होता है। कुबेर देव का आशीर्वाद पाने के लिए पूजा में कुबेर मंत्र का जाप करने से धन लाभ की प्राप्ति होती है। सबसे पहले जानते हैं कि धन के देवता कुबेर देव कौन थे। कहा जाता है कि कुबेर देव यक्षों के राजा थे। उनका दायित्व लोगों की रक्षा करना हुआ करता था। रावण जो कि कुबेर देव के सौतेले भाई थे, रावण चाहते थे कि कुबेर देव लोकहित में कार्य ना करे और उनकी बातें माने, लेकिन कुबेर देव सत्य का साथ देते थे, जिस कारण रावण के साथ उनका मतभेद था। कुबेर देव ने एक बार दूत के जरिए रावण को बुरे कार्य ना करने को लेकर संदेश भिजवाया। इस पर रावण ने उस दूत का सिर अपनी खड़क से काट दिया। जब इस बात का कुबेर देव को पता चला तो युद्ध छिड़ गया। कुबेर के यक्ष अपने बल से लड़ रहे थे, जबकि रावण की राक्षसी सेना ने क्रूरता का सहारा लिया, इसीलिए जीत रावण की हुई। इसके बाद रावण ने कुबेर से पुष्पक विमान छीन लिया। कुबेर देव हिमालय चले गए और शिवजी की आराधना में लीन हो गए। कुबेर की भक्ति और तप से प्रसन्न होकर शिवजी ने उन्हें धनपति की पदवी दी।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arthparkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।